माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, ठीक है ना, MS Excel जो है ना यहाँ पे है इस टॉपिक की हेडिंग। अगर मैं कहूं इंडिविजुअली ये MS Excel जो है ना वो कौन से साल के अंदर आया था, सीधा अकेला अगर MS Excel की बात करूं तो कौन से साल के अंदर आया था, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ये 1987 के अंदर जो है ना वो आया था आपका। क्योंकि मैंने पहले भी बता रखा है, आज फिर से एक बार बताने की कोशिश कर रहा हूं कि आपके पास में जो एम एस वर्ड नाम का सॉफ्टवेयर था, एम एस वर्ड, दूसरा आपके पास में था एम एस पावर पॉइंट था, ठीक है ना, एम एस पावर पॉइंट नाम का एक सॉफ्टवेयर था, ठीक है, और एक आपका था यहाँ पे MS Excel नाम का सॉफ्टवेयर। इन तीनों को आप लोग मोस्ट बेसिक सॉफ्टवेयर के नाम से जाना करते हो। तो एम एस वर्ड नाम का जो सॉफ्टवेयर है ना डियर, ये वाला सॉफ्टवेयर तो आया था 1983 के अंदर। पावर पॉइंट और एक्सेल है ये दोनों आए थे 1987 के अंदर, और इन्होंने क्या किया, एक ऑफिस सुइट जो लॉन्च किया है ना वो लॉन्च किया है 1988 में लॉन्च किया है। ये याद रखना आप लोग, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी जो है ना इन्होंने अपना ऑफिस सुइट नाम से, ऑफिस सुइट का मतलब ये समझिएगा आप लोग कि ग्रुप ऑफ सॉफ्टवेयर, ठीक है ना, इसको आप लोग बोला करते हो ग्रुप ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है, ग्रुप ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है इसका मतलब होता है ऑफिस सुइट का, और ये वाला लॉन्च किया है इन्होंने बंडल 1988 के अंदर। तो अब सवाल कैसे बनता है, एग्जाम पर्सपेक्टिव क्या क्वेश्चन होगा? एग्जाम पर्सपेक्टिव तो ये क्वेश्चन आपका होने वाला है कि आपसे पूछा जाए एमएस ऑफिस जो है ना वो कौन से साल में आया, तो तो 1988 बताना है मुझे। लेकिन इंडिविजुअली अलग अलग भी कई बार पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि एमएस वर्ड का पूछा गया है, पावर पॉइंट भी पूछा जा चुका है, एक्सेल भी पूछा जा चुका है। तो आप लोगों को फिर तब ये वाली चीजें याद करनी है, और ये चीजें एनसीईआरटी की ही है, हम लोग वहीं से ही आपको डेटा दे रहे हैं, तो उसके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सा ये आपका डेटा या कंटेंट रहेगा, ठीक है। मेरा रिक्वेस्ट आपसे ये रहेगा कि आप लोग जो है ना बड़ा ही शांति से दिल लगा के कॉपी पेन ले लीजिएगा, क्योंकि आज की क्लास में आपको क्वेश्चन तो मैं अगली क्लास में कराऊंगा, कल की क्लास में, हर रोज शाम को ये चार बजे क्लास होगी आपकी, तो कल की क्लास में क्वेश्चन करवाऊंगा इससे रिलेटेड। लेकिन आज मैं थोड़ा एक बार बेसिक आपको बताना चाहता हूं, कुछ फंक्शन वगैरह शेयर करना चाहता हूं, है ना, ठीक है। एक तो चीज आपने सर शेयर कर दी है बढ़िया वाली। अब दूसरी बात पे आते हैं हम लोग, जो ये हमारा सॉफ्टवेयर होता है एक्सेल वाला सॉफ्टवेयर है ना, ये है क्या चीज। देखो वर्ड पावर पॉइंट की क्लासेस ऑलरेडी हो चुकी है, आप देख लेना, इसी चैनल पे आपको मिल जाएगी। लेकिन फिलहाल एक्सेल की अगर बात करता हूं तो इसके अंदर आपको जो पहला पेज दिखाई देता है, जो मेन पेज इसका दिखाई देता है ना, उस पेज का अंदर आप लोगों को कुछ इस टाइप का आपको पेज दिखाई देता है। मैं मेन पेज ही बता रहा हूं आपको, उस पेज को कुछ आप लोग ऐसे देखा करते हो, और ऐसे वाले पेज का आप लोग नाम दिया करते हो क्या, या तो इसको आप लोग कहा करते हो डियर स्प्रेडशीट के नाम से जाना करते हो इसको आप लोग, ठीक है ना, स्प्रेडशीट, या फिर इसको आप लोग लिख देते हो किस नाम से, क्या वर्कशीट के नाम से जाना करते हो। ये बात याद रखिएगा, जो ये पेज है उस पेज का नाम ही आपका स्प्रेडशीट है या वर्कशीट है, याद रखना आप लोग।
तो MS Excel का काम क्या है? MS Excel जो है ना, उसके अगर आप लोग बात करते हो, फंक्शन की बात करते हो, तो इसके अंदर फंक्शन में यही तो बात आती है आपकी कि ये एक स्प्रेडशीट टाइप का सॉफ्टवेयर है, या कह सकते हो आप लोग वर्कशीट टाइप का एक सॉफ्टवेयर होता है। एक छुटकी सी बात है, ये तो बहुत ही बेसिक बात है। और अगर मैं यूं कहूं group of worksheet, group of spreadsheet, तो क्या बन जाएगा सर मेरा, ठीक है ना, यहां पे ही लिख देता हूं मैं, क्या बन जाएगा, ग्रुप ऑफ वर्कशीट। वर्कशीट जो है ना, उसका अगर मैंने ग्रुप ले लिया है तो उसका my dear बन जाएगा वर्कबुक बन जाएगा। ये भी बात तुम लोगों को अभी अभी के लिए एक बढ़िया सा सवाल के रूप में याद कर लेनी है। Group of worksheet is equal to work workbook होता है आपका, ठीक है सर। आगे की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पे बाय डिफॉल्ट फाइल नेम क्या होता है, ठीक है ना, by default by default file name क्या होगा MS Excel के अंदर, बाय डिफॉल्ट फाइल नेम क्या होगा सर? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब जब मैंने एक्सेल को ओपन किया तो ओपन करते ही मुझे सबसे पहले जो फाइल दिखाई दी है तो कोई तो नाम उसके अंदर सेव होगा ही होगा। हाँ सर, सेव होगा नाम। और बाय डिफॉल्ट फाइल का नेम जो होगा ना my dear, वो होगा डियर बुक वन होगा। ये बात थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है और जरूरी भी है। क्यों इंटरेस्टिंग और क्यों जरूरी है? क्योंकि एमएस वर्ड के अंदर पढ़ते हो ना, तो वर्ड के अंदर तो आप लोग ये पढ़ा करते हो कि डॉक्यूमेंट वन पढ़ा करते हो, ठीक है, और डॉक्यूमेंट वन। अच्छा, पावर पॉइंट के अंदर पढ़ा करते हो तो ये पढ़ा करते हो आप लोग प्रेजेंटेशन वन जो है ना, आप लोग पढ़ा करते हो प्रेजेंटेशन वन। लेकिन एक्सेल का बुक वन है, उसके लिए देखो अगर मैं कहूं वर्ड में डॉक्यूमेंट वन तो मेरे हिसाब से मुश्किल नहीं है याद करना, क्योंकि वर्ड में तो डॉक्यूमेंट ही होते हैं। अच्छा, तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन वैसे ही बोली जाती है तो वैसे ही याद रह जाएगा, लेकिन एक्सेल में स्प्रेडशीट होती है, तो यहां पे ऑप्शंस में या तो वर्कबुक वन मिलता है, या वर्कशीट वन मिलता है, या स्प्रेडशीट वन मिलता है, या बुक वन मिलता है। तो थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, इसी करके कह रहा हूं ये बात हल्की सी इंटरेस्टिंग और हल्की सी जरूरी है कि MS Excel की by default file name book one होता है, बाकी सभी ऑप्शंस को अगर छोड़ दिया जाए तो। दूसरी बात पे आते हैं, दूसरी बात पे आते हैं कि ये MS Excel जो है ना, इसका बाय डिफॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होता है आपका, ठीक है ना, मतलब आप लोग स्टैंडर्ड फॉन्ट साइज के बारे में बात करें, बाय डिफॉल्ट बार बार नहीं लिख रहा मैं, समझ लेना कि बाय डिफॉल्ट ही बता रहा हूं। इसके अंदर फॉन्ट साइज की बात कर रहे हो आप लोग, font size, standard font size जो होता है ना आपका, उसको आप लोग अगर बात करते हो तो यही आपका ड्रॉप डाउन मेन्यू की बात करोगे पहले तो आप लोग, ठीक है ना, drop down menu, drop down menu की बात करूं अगर मैं, तो ड्रॉप डाउन मेन्यू के अंदर आप लोगों को मतलब माउस की तरह क्लिक करके ऑप्शंस खुलेगा। मैं एक बार दिखाता हूं, रुकिए, तुम्हें ड्रॉप डाउन मेन्यू दिखाता हूं तुम्हें कैसा होता है। यहां पे आए हम लोगों ने सर्च किया MS Excel, एक्सेल हम लोगों ने जो है ना वो सर्च किया, ये एक्सेल आपका ओपन हुआ, सबसे पहला पेज खुला, ब्लैंक वर्कबुक आपकी ओपन हो गई है, ठीक है ना। ये इस तरीके का शीट जो ओपन होता है हो गया।
अगर मैंने इस पे क्लिक किया है तो ये एक चार्ट जो खुल के आया है ना, इसको आप लोग ड्रॉप डाउन मेन्यू के नाम से जानते हो। ये एक ड्रॉप डाउन मेन्यू होता है, ठीक है ना। इसके अंदर माउस के माउस से ही आप लोग कर सकते हो सिलेक्ट, इसी को ड्रॉप डाउन मेन्यू के नाम से जानते हो आप लोग। यही ड्रॉप डाउन मेन्यू है आपका, ये याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए सर, अब ये तो पता लग गया आपको ड्रॉप डाउन मेन्यू क्या होता है। मैं आपको अब आगे लेके चल रहा हूं। तो ड्रॉप डाउन मेन्यू के अंदर साइज बता रहा हूं क्या क्या होगा। तो मिनिमम अगर इसके साइज की बात करता हूं और मैं मैक्सिमम साइज की बात करता हूं और मैं बाय डिफॉल्ट यानी कि यूं कहिएगा आप लोग, आप लोगों ने कोई भी साइज सेट नहीं किया है तो साइज कितना होगा इसका। तो मिनिमम ड्रॉप डाउन मेन्यू के अंदर साइज होता है आठ, मैक्सिमम होता है डियर सेवेंटी टू और डिफॉल्ट रहता है ग्यारह, ठीक है ना। ये सेम साइज भी आप लोगों को एमएस वर्ड के अंदर भी मिलता है एज it is. ये पावर पॉइंट में डिफरेंट होता है, वहां आठ छियानवे हो जाता है, डिफॉल्ट में सात चौबीस अलग रहता है, लेकिन यहाँ ये सेम है आपका, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करता हूं मैनुअली, यानी कि अगर मैं कीबोर्ड के थ्रू एंटर करना चाहता हूं तो मेरा ये साइज जो है ना वो अलग हो जाएगा। तो मिनिमम उस टाइम पे तो एक हो जाएगा, मैक्सिमम एक सेल के अंदर फोर जीरो नाइन हो जाएगा। डिफॉल्ट की तो खैर यहाँ पे बात ही क्या करनी है, वो तो ग्यारह है तो ग्यारह ही रहेगा आपका। इन चीजों पे भी काम कर लेना आप लोग कि MS Excel का फॉन्ट साइज रहता है ड्रॉप डाउन मेन्यू के अंदर मिनिमम आठ, मैक्सिमम बेहतर, बाय डिफॉल्ट इलेवन रहता है। कीबोर्ड से अगर आप मैनुअली अगर फीड करना चाह रहे हो तो वन और फोर जीरो नाइन रहता है डियर। इस बात को भी आप लोगों को यहां से याद कर लेना है बच्चा, ठीक है। चलिए सर थोड़ा और आगे चलते हैं। तो आगे की बात करते हैं, यही एक्सेल होगा आपका, तो इसके अंदर आप जूम परसेंटेज की बात करोगे, ठीक है ना। जूम परसेंटेज की, ये जूम स्लाइडर है ना, ये होगा कहां पे? जूम स्लाइडर होता है स्टेटस बार के अंदर होता है। इस बात को भी आप लोगों को यहां से याद करना है कि कहां पे होगा, स्टेटस बार के अंदर होगा, ठीक है ना। जो आपका नीचे वाली एक पट्टी होती है, टैब होती है, जैसे कि आपने ये एक्सेल बनाया, इस एक्सेल के अंदर यहाँ पे एक नीचे का टैब होता है, इस टैब के अंदर इस वाली जगह पे जो है ना आपका यहाँ पे एक स्लाइडर बना होता है, इसी को आप लोग जूम स्लाइडर बोला करते हो। और ये जूम स्लाइडर अगर मैं बात करता हूं तो मिनिमम जो होगा इसका वो होगा टेन परसेंटेज, मैक्सिमम अगर पूछता हूं तो कितना होगा, वो होता फोर हंड्रेड परसेंटेज। और अगर मैं पूछ रहा हूं बाय डिफॉल्ट यानी कि जो स्टैंडर्ड आपका है ना वो होगा कितना, वो होगा हंड्रेड परसेंटेज होगा। मतलब जब आप पेज ओपन करते हो तो स्टैंडर्ड आपको सौ प्रतिशत दिखाई देता है ये, ठीक है सर। उसके बाद में बात अगर हम करते हैं तो वो है फॉन्ट नेम की बात करते हैं, ठीक है ना। फॉन्ट नेम, फॉन्ट नेम क्या होगा सर इसके अंदर ये भी बता दीजिएगा। तो बाय डिफॉल्ट अगर मैं बात करता हूं साल 2003 तक की बात करता हूं तो 2003 तक इसमें बाय डिफॉल्ट फॉन्ट नेम आया करता था साथ में, उसका नाम है आपका टाइम्स न्यू रोमन, ठीक है ना। टाइम्स न्यू रोमन नाम का एक फॉन्ट जो है ना वो आया करता था, साथ में ही आया करता था।
लेकिन 2007 से बदलाव हो गया और 2007 से जो है ना इसके अंदर एक नया अपडेट आया और उसके अंदर आने लग गया, अब आने लग गया क्या, कैलिब्री बॉडी नाम का आने लग गया, कैलिब्री बॉडी। और अगर शायद याद हो आप लोगों को, ये सेम चीज जो है ना एमएस वर्ड के अंदर भी होती है एज इट इज. यही अगर पूछ लेना एमएस वर्ड का बाय डिफॉल्ट फॉन्ट नेम क्या होता है, तो यही टाइम्स न्यू रोमन 2003 तक, 2007 से कौन सा हो गया, कैलिब्री बॉडी हो गया, याद रखना आप लोग, ठीक है। आगे की बात करते हैं। अगली बात अगर करें हम लोग तो एक्सटेंशन की बात पूछी जाती है, ठीक है ना। फाइल एक्सटेंशन पूछा जाता है आपके कि फाइल का एक्सटेंशन क्या होगा, यानी कि फाइल एक्सटेंशन का मतलब है जब आप लोग MS Excel के अंदर कोई आपने चार्ट तैयार किया है, आपने कोई फाइल तैयार कर ली और फाइल को लास्ट में आप सेव करते हो। सेव करने के लिए तो नो डाउट आप लोग यूज करोगे किस चीज का, कंट्रोल एस का तो आप लोग यूज करोगे ही करोगे, ठीक है ना। आप लोग यूज करोगे किसका, सी टी आर एल प्लस में एस, या आप लोग यूज करते हो F12 का। F12 का मतलब सर ने पहले कभी बताया हो तो इसका मतलब होता है क्या, सेव एज होता है, याद रखना। उसी सेम फाइल को किसी अनदर नेम या फॉर्मेट में सेव करते हो तो आप सेव एज F12 use कर लेते हो। खैर सेव करोगे तो आपसे वो फाइल का नाम कुछ भी पूछेगा या बाय डिफॉल्ट जो पड़ा है, जैसे कि बुक वन पड़ा है, सेव हो जाएगा। सेव हो जाएगा तो लास्ट में डॉट लग के कुछ फाइल के नेम आएंगे जिससे आप फाइलों को पहचान पाते हो। भाई मैंने कह दिया डॉट एमपीजी, आप समझ जाओगे कोई ये वीडियो फाइल होगी, डॉट एमपी थ्री कोई ऑडियो फाइल होगी, डॉट जेपीजी कोई इमेज फाइल होगी, डॉट एचटीएमएल कोई आपकी वेब फाइल होगी। ऐसे ही समझिएगा कि अगर मैं एक्सेल की फाइल है तो उसको पहचानूंगा कैसे, उसी चीज को आप एक्सटेंशन का नाम दिया करते हैं। तो वो एक्सटेंशन क्या है इसका, अगर मैं साल 2003 तक की बात करता हूं तो 2003 तक इसके अंदर एक्सटेंशन आया करता था कौन सा, डॉट एक्स एल एस था आपका। लेकिन 2007 से जो है ना इसका एक्सटेंशन बदल दिया और वो ये हो गया डॉट एक्स एल एस और एक्स और लग गया। और इस एक्स का मतलब होता है क्या, X M L file, extensible markup language वाली फाइल आ गई। इस बात को भी याद रख लेना है डियर, ठीक है ना। सर मुझे कंप्यूटर के बारे में कुछ नहीं आता, तो पढ़ोगे तो आएगा ना बेटा। आप क्लास में बैठे हो, पढ़ते रहो, कॉपी लिख लो, कॉपी ले लो, नोट्स बना लो, पढ़ा ही रहा हूँ ना फिलहाल, कंप्यूटर के बारे में पढ़ा रहा हूँ, पढ़ते रहो आप लोग, हाँ पढ़ा ही रहा हूँ, टेंशन क्यों लेते हो आप लोग, हाँ। चलिए सर और आगे चलते हैं हम लोग, अगली बात पे करते हैं हम लोग बात कि और क्या बात हो सकती है हमारे पास में। तो MS Excel है, अब हमारा एक्सटेंशन तक हमारी बात हो चुकी है। अब MS Excel का पेज ओरिएंटेशन कैसा होता है, इसका पेज जो है ना इसका कैसा ओरिएंटेशन होता है ये बताइएगा। तो MS Excel जो है ना आपका MS Excel, इस MS Excel का पेज ओरिएंटेशन की बात करते हो आप लोग। एक्चुअली मैं पेज ओरिएंटेशन कहता ज्यादा अच्छा नहीं लगूंगा, मैं यहाँ पे शीट ओरिएंटेशन कहता ज्यादा अच्छा लगूंगा, ठीक है ना, क्योंकि इसके अंदर शीट होती है ना, ठीक है। तो शीट ओरिएंटेशन जो है ना वो कैसा होगा ये बताइए।
सर सीट ओरिएंटेशन का मतलब क्या है पहले ये तो बता दो हमें। ओरिएंटेशन का मतलब ये है आपका कि आपका पेज दिखने में कैसा होगा, बाय डिफॉल्ट कैसा होगा। सर मतलब देखो ओरिएंटेशन दो ही टाइप के होते हैं, एक होता है पोर्ट्रेट, अगर पेज है ऐसा तो पोर्ट्रेट, और अगर ऐसा पड़ा है तो पेज है लैंडस्केप, ठीक है ना। कोई ए फोर साइज पेज आपका हो, कोई पेपर यहाँ पे पड़ा हो, मैं आपको अगर उससे एग्जांपल से देने की कोशिश करूं, ये मान लेते हैं कोई एक पेज है, तो इस पेज को अगर इस तरीके से रख रखा है मैंने तो ये तो हुआ पोर्ट्रेट, ऐसे किया तो क्या होगा लैंडस्केप। मुझसे सवाल ये कर रहा है एग्जामिनर कि आप बताइए कि MS Excel का बाय डिफॉल्ट शीट ओरिएंटेशन कैसा है, जब आप पहली बार ओपन करते हो तो कैसा रहता है। तो ये याद रखिएगा, इसका बाय डिफॉल्ट रहता है आपका पोर्ट्रेट रहता है, ये याद रखना। एक्चुअली वर्ड में भी ये सेम ही है, एक्स और जो ये पावर पॉइंट है ना उसके अंदर लैंडस्केप रहता है बाय डिफॉल्ट। इसका मतलब मैं ये कतई नहीं कह रहा कि पोर्ट्रेट है तो हमेशा ही पोर्ट्रेट रहेगा, इसको लैंडस्केप कर सकते हो आप लोग, कोई बड़ी बात ही नहीं है। तो इसको भी आप लोगों को यहां से याद रख लेना है डियर, ठीक है। आगे की बात करते हैं। आगे की बात हम यूं करते हैं कि MS Excel जो होता है ना, जिससे मैंने कहा था कि आपको ये दिखने में कुछ कुछ ऐसा दिखाई देता है, कुछ कुछ ऐसा दिखाई देने का मतलब है कि ये जो पोर्शन इसके अंदर होते हैं ना इस तरीके से, ये वर्टिकल लाइनें होती है, इन लाइनों को आप लोग कॉलम के नाम से जाना करते हैं। इनको आप लोग क्या कहा करते हो, इनको कॉलम कहा करते हैं। तो यही बात सिंपली आप लोगों को वैसे तो पता है ही है, नहीं पता है तो अभी के अभी आप लोग जो है ना इसको याद कर लीजिएगा, ढंग से याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो आप MS Excel के अंदर यूं याद करिएगा कि ऐसे वाली लाइन आपकी ऐसे वर्टिकल लाइन एरो डाउन करके या एरो अप करके जो से भी लिख लीजिएगा, इनको आप लोग कहोगे क्या क्या चीज कहोगे डियर, कॉलम के नाम से जानोगे। और MS Excel के अंदर जब भी हॉरिजॉन्टल लाइन की बात करते हो, ऐसे पड़ी हुई लाइन की बात करते हो आप लोग, तो इनको तो आप लोग क्या कहोगे, इस तरीके की लाइन अगर मैं लगा दी है तो इनको आप लोग कहोगे रो के नाम से जानोगे, ठीक है ना। तो एक्सेल के अंदर ऐसे आपकी वर्टिकल लाइनें हैं वो कॉलम होती है, पड़ी हुई लाइन है वो आपकी रो है। वैसे तो पता है पर फिर भी चलो मेरा फर्ज है, मैं तो बेसिक बता रहा हूं तो बता ही देता हूं आप लोगों को काम आएगा डेटा। अगली बात अगर बताने की मैं आप लोगों को कोशिश करूं यहां पे कि तो आपका जहां पे भी रो और कॉलम, चलो पहले ये बताते हैं आपकी कि रो को कैसे दिखाते हैं और कॉलम को कैसे दिखाते हैं। तो आपके एक्सेल के अंदर जितने भी आपके कॉलम होंगे, ठीक है ना, जितने भी कॉलम होंगे, कॉलम को डिनोट किया जाता है, कॉलम को दिखाया जाता है, ठीक है ना, कॉलम को दिखाया जाता है किससे, अल्फाबेट से, यानी कि जैसे ए है, बी है, सी है, डी है, जनरली कैपिटल अल्फाबेट से उनको डिनोट करते हैं। जैसे मैं अगर इस वाले चार्ट में बात कर रहा हूं तो यहां पे ये कॉलम हो गया ए, ये कॉलम हो गया बी, ये कॉलम सी, ये कॉलम डी, इस तरीके से। भाई मुझे एक अगर कॉलम दिखाना तो एक को मैं एक ना लिख के ए लिखूंगा, मुझे दो दिखाने तो मैं बी लिखूंगा, तीन दिखाना सी लिखूंगा, चार दिखाना डी लिखूंगा, मतलब ऐसे ए बी सी डी से दिखाऊंगा मैं इसको।
तो सर फिर यूं बताओ आप कि अगर आपने कह दिया कि एक कॉलम है यहां से, तो कुछ ऐसा क्राइटेरिया है क्या कि जहां मैक्सिमम तक भी जा सकते हो आप, या ऐसे अपनी मर्जी से कितना भी देके जा सकते हो? हाँ, इसका क्राइटेरिया भी होता है। तो मैं यूं कह सकता हूं कि मिनिमम अगर मेरे पास में कॉलम जो हो सकता है, ठीक है ना, मिनिमम कॉलम, वो तो ठीक है, पक्की बात है आपका ए ही होगा। लेकिन अगर मैं कह रहा हूं कि मेरे पास में मैक्सिमम मैं अगर कहीं रेंज तक जा सकता हूं ना, तो वो क्या होगा, वो होगा एक्स एफ डी होगा, याद रखना। अब गुरुजी ना ये ना समझ में आया कि चलो एक तो समझ में आ गया, ठीक है ए होता है, पर इतनी रोमन मुझे नहीं आती है, इतनी इंग्लिश मुझे नहीं आती कि एक्स एफ डी तक चले गए आप, ठीक है। इसका मतलब आप सिंपल करके बताएं तो, तो इस एक को मान लो कोरिलेट कर लो, ये एक ही होगा, और इसको ऐसे ऐसे मानोगे तो ये होगा सोलह तीन सौ चौरासी होगा, ये याद रखना। मतलब ये होगा कि मिनिमम नंबर ऑफ आपका जो कॉलम है ना वो तो एक है, और मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम जो है ना आपका वो सोलह तीन सौ चौरासी होता है। इस पॉइंट को आप लोगों को सिंपल सा याद कर लेना है। ये कॉलम के लिए बात चल रही थी आपकी यहाँ पे। अगर मैं ऐसी ऐसी बातें ही रो के लिए करने लग जाऊं तो कैसा होगा, तो भी बढ़िया होगा, कर लेते हैं चलो सेम बातें हम लोग। अभी पहले तो ये बताओ इस रो को कैसे डिनोट किया जाता है, इस रो को कैसे दिखाया जाता है। तो इस रो को दिखाने के लिए मुझे नंबर्स का यूज करना पड़ता है। नंबर का जिस तरीके से मान लेते हैं आपका एक है, दो है, तीन है, चार है, तो जैसे यहां डिनोट करूंगा तो कैसे डिनोट करूंगा मैं, तो इस जगह पे अगर सर आप डिनोट करने बैठ जाते हैं ना तो आप यूं लिखते ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पांच, इस तरीके से लिखते आप। ठीक है सर समझ गए। मतलब क्या हुआ कि मैं कॉलम को दिखा रहा हूं तो A B C D E F G S से दिखा रहा हूं, अगर मैं रो को दिखा रहा हूं तो एक दो तीन चार पांच छह ऐसे दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। ठीक है सर, ये तो पता लगा। तो सर इसमें भी कुछ ऐसा होता है क्या कि ये मिनिमम और मैक्सिमम? हाँ इसमें भी होता है। अगर मैं मिनिमम नंबर ऑफ रो की बात कर रहा हूं तो मेरे पास में तो एक ही है, कोई दिक्कत नहीं है, एक तो होगा ही। लेकिन ऐसे ही मैं अगर लास्ट एंड तक जा रहा हूं मैक्सिमम तो कितना होगा, तो ये होगा दस अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है ना। ये कितना होगा डियर आपका, ये होगा दस अड़तालीस पांच सौ छिहत्तर हो जाएगा, याद रखिएगा आप लोग। दस अड़तालीस पांच सौ छिहत्तर जो है ना, यहां तक मैं मैक्सिमम चला जाऊंगा। इसका स्क्रीनशॉट अपने पास में रख लीजिएगा, बेहद से भी बेहद इंपॉर्टेंट डेटा है, आप लोगों को याद करने के लिए काम बहुत आएगा ये डेटा, ठीक है ना। ठीक है, राधे राधे आप सभी प्यारे बच्चों को, ठीक है ना। सेशन को लाइक जरूर कर दीजिएगा, इतना तो कार्य आप लोग कर ही सकते हैं आराम से, ठीक है। तो नंबर ऑफ रो मिनिमम बता दिया सर ने, नंबर ऑफ कॉलम भी मिनिमम मैक्सिमम दोनों बता दिया। अगली बात पे पहुंचते हैं हम लोग। अगली बात पे यूं पहुंचते हैं कि आपने कहा कि ये जैसे आपके रो और कॉलम जो है ना दोनों आपस में इस तरीके, जैसे मान लेते हैं ये क्या हुआ आपका, ये कॉलम बन रहा है, ये कॉलम है, ये कॉलम बना दिया, ये कॉलम बना दिया, जितने मर्जी कॉलम डिजाइन कर लिया हमने। अच्छा यहाँ पे हमने कर लिए डिजाइन, ये वाली रो डिजाइन कर ली हमने, इस तरीके से आपने ये रो बना ली, ठीक है सर, रो बना ली। लेकिन क्वेश्चन हमारे पास में ये है कि जहां पे row and column both are intersect, जहां पे रो और कॉलम दोनों आपस में इंटरसेक्ट होते हैं या मिलते हैं, उनको आप लोग क्या कहा करते हो, तो उनको सेल कह देते हैं। भाई जैसे ये रो और एक कॉलम मिल गया आपस में, इस वाली जगह की बात करते हो। तो ये जो डिब्बा है आपका, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूं। मान लेते हैं कोई भी बॉक्स ले लीजिएगा, इतना समझ लीजिएगा, इस सब इनको आप लोग क्या कहोगे, इनको आप लोग कहोगे सेल के नाम से जानोगे। और सेल जो होती है, सेल को डिनोट कैसे किया जाता है, ये भी सवाल बहुत जरूरी है, ये याद रखना आप लोगों को कि सेल जो होती है उसको डिनोट कैसे करते हैं। तो सेल को डिनोट करने का भी तरीका है। जैसे यहाँ पे कॉलम हुआ ना, ये A B C D E column हुए, यहाँ पे रो एक दो तीन चार पांच छह जो भी है आपकी रो हुई है। तो कभी भी किसी सेल को डिनोट करते हैं तो पहले कॉलम का नाम आता है, फिर रो का नाम आता है, ये भी याद रखना। जैसे ये लिखा जाएगा तो इसको ए वन लिखेंगे। ऐसे हर बॉक्स का नाम है कोई ना कोई। मुझसे आप पूछो कोई भी बॉक्स का नाम, सर ने सर बताओ इसका नाम क्या होगा, तो ऊपर देखो पहले क्या है, डी है, इधर देखो पहले क्या है, फाइव है, तो ये डी फाइव आ गया, बस बात खत्म। सर बताओ इसका नाम क्या है, ऊपर देखो क्या है, बी है, इधर देखो क्या है, ये फोर हो गया, बस बात खत्म। सर इसका नाम बताओ क्या है, ऊपर देखो क्या है, डी है, इधर देखो क्या है, थ्री है, हो गया, बस बात खत्म। सर बताओ इसका ही नाम क्या होगा, ये ऊपर देखो क्या है, सी, इधर देखो क्या है, टू, ये सी टू हो गया आपका। तो मतलब आप ऐसे इनका नेमिंग कर सकते हो। चलो ये तो नाम हम कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन बात यह है कि कुछ ऐसा हो सकता है क्या कि जैसे पहली सेल और लास्ट सेल, मतलब ऐसा कुछ हो सकता है? अभी कितने डब्बे हो सकते हैं ये, जैसे मैंने मेरे मन में क्यूरियोसिटी आ जाए कि जैसे आपने यहाँ पे चलो मर्जी से बना लिया, इतना कुछ भी बना लिया, लेकिन ऐसा कोई लिमिट विमिट है क्या इसकी? हाँ है, बिल्कुल, वो भी होती है आपकी। तो कोई भी अगर एक्सेल आप लोग लेते हो तो उसकी जो फर्स्ट सेल होती है, ठीक है ना, एक्सेल की फर्स्ट सेल है, उस फर्स्ट सेल को आप लोग कहते हो ए वन कहते हो। इस बात में तो मेरे हिसाब से कोई दो राय नहीं है किसी बच्चे को, क्यों? क्योंकि पहली सेल तो ए वन हो ही गई आपकी। इंटरेस्टिंग बात है तो वो क्या है, लास्ट सेल पता लगानी है हमें, वो पता लगाना है। अब देखो बहुत आसान है लास्ट सेल पता लगाना, क्योंकि मुश्किल नहीं है, हल्का सा दिमाग लगाओ तो आंसर आ जाएगा। कैसे आएगा? सर ने आपको पहला कॉलम एक बताया था ए से, सबसे लास्ट कॉलम कौन सा बताया था? सबसे लास्ट कॉलम बताया था सर ने एक्स एफ डी बताया था। हाँ सर बताया था। अच्छा पहली रो बताई थी तो एक ही है, मतलब एक से स्टार्ट करोगे मिनिमम। सबसे लास्ट रो कौन सी बताई थी आपको? सर से लास्ट बताई थी दस अड़तालीस पांच सौ छिहत्तर वाली बताई थी। लो जी, ये आपके सबसे लास्ट सेल का नाम हो गया। कोई दिक्कत है थोड़ी ना इसके अंदर, बहुत ही आसानी से आप लोग जो है ना इसको याद कर सकते हो आप लोग, ठीक है। इसको आप अपनी कॉपी पे बहुत ही इंपॉर्टेंट नंबर डाल के लिख लीजिएगा, क्योंकि बहुत बहुत जरूरी है आपका, ठीक है ना। ठीक है, समझ में आ रहा है ना सबको?
चलिए अब आगे जाते हैं थोड़ा सा हम लोग और इंपॉर्टेंट बात। अच्छा, यही अगर आपका MS Excel का सेल है और इस सेल के अंदर मान लेते हैं कोई वैल्यू डालनी है आपको, ठीक है ना, तो उसका अलाइनमेंट कैसा होता है, यहां से भी क्वेश्चन आपका रहता है। कोई न्यूमेरिकल वैल्यू होती है ना, उसका अलाइनमेंट कैसा होता है उसकी बात करते हैं हम लोग, ठीक है ना। एस एक्स एफ डी दस अड़तालीस पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है, हाँ जी, समझ में आ रहा है ना डियर आपको? डियर वही बताने की कोशिश कर रहा हूँ, यही तो गड़बड़ करते हो, ठीक है ना। आइए इसको समझाते हैं हम आपको, ठीक है। MS Excel की सेल में यहाँ लिख देता हूँ, हिंदी में लिख देता हूँ, ठीक है ना। यदि MS Excel की सेल में कोई नंबर या कोई आप लोग न्यूमेरिकल वैल्यू, ठीक है ना, न्यूमेरिकल वैल्यू इंसर्ट करते हैं, न्यूमेरिकल वैल्यू को इंसर्ट किया करते हैं, तो इसका डिफॉल्ट अलाइनमेंट क्या होगा? डिफॉल्ट अलाइनमेंट राइट होगा, याद रखिएगा, ये बात अच्छे से याद कर लेना। नंबर की बात कर रहा हूं मैं, अल्फाबेट एंटर करोगे तो वो लेफ्ट होगा, लेकिन नंबर्स की बात कर रहा हूं मैं तो आपका राइट होगा। आ, इस बात को याद कर लेना है डियर आप लोग, ठीक है ना, ठीक है ना। तो इस बात को याद करिएगा आप लोग कि कभी भी अगर आप लोग आ, क्या कहते हैं MS Excel के अंदर कोई भी न्यूमेरिकल वैल्यू को इंसर्ट करते हैं, if we insert in our Excel numerical value then by default alignment is always right, याद रखिएगा, ठीक है ना। इसको आप लोग अगर हिंदी इंग्लिश का कोई कंफ्यूजन है तो कोई बड़ी बात नहीं है, बस सिंपल इतना याद रखना है, इसको समझना है, बहुत ज़रूरी है ये क्या कि मान लेते हैं इसमें कोई नंबर एंटर करना है मैंने, आ, कोई भी, जैसे ये आपका इस वाले हैंड के, अगर मैं मेरे एंड की बात कर रहा हूँ तो ये आपका लेफ्ट और ये राइट हो जाएगा, ठीक है ना। तो नंबर तो इधर ही लिखा जाएगा हमेशा, नंबर इधर ही लिखा जाएगा, इस साइड ही लिखा जाएगा, आपका कोई भी नंबर है इस साइड लिखा जाएगा आपका, बाय डिफॉल्ट इस साइड लिखा जाएगा। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। हाँ, अगर अल्फाबेट की बात करते हैं, इस बात को भी लिख देते हैं आप लोगों के लिए कि काम आएगा आप लोगों को, ठीक है ना, कि हमारे पास में कोई भी अल्फाबेट होते हैं, ठीक है ना, अल्फाबेट है तो अल्फाबेट का जो अलाइनमेंट आपका होने वाला है, अल्फाबेट का अलाइनमेंट, तो ये होगा डियर आपका लेफ्ट अलाइनमेंट होगा, इस बात को याद कर लेना, ठीक है। और एक बात याद रखना कि सेल को कई जगह पे पॉइंट क्रॉस सेल या वर्किंग सेल या एक्टिव सेल भी कहा करते हैं। जैसे मान लेते हैं आप लोग इनमें से कोई भी सेल के ऊपर काम कर रहे होते हैं, ठीक है ना, इनमें से एक सेकंड, इनमें से आप लोग कोई भी एक सेल के ऊपर काम कर रहे हो, ठीक है, जैसे मान लेते हैं इस सेल के ऊपर आप काम कर रहे हो, इस सेल के ऊपर काम कर रहे हो, तो ये थोड़ा डार्क हो जाता है ना, बाकी और कलर्स के मुकाबले थोड़ा डार्क हो जाता है। तो किसी भी सेल के ऊपर जब आप काम कर रहे हो, उस सेल को उस टाइम के लिए क्या कहते हो, उस टाइम के लिए उसको कहा करते हो आप लोग एक्टिव सेल के नाम से जाना करते हो, एक्टिव सेल। इसका नाम एक तो एक्टिव सेल है, एक इसको कहा करते हो आप लोग याद रखिएगा पॉइंट क्रॉस सेल के नाम से भी जानते हो, पॉइंट क्रॉस सेल के नाम से भी जाना करते हो इसको। एक्टिव सेल भी कहते हो इसको, पॉइंट क्रॉस सेल भी कहते हो। जिस सेल के अंदर आप काम कर रहे होते हो वो एक्टिव सेल, जैसे जहां पे क्लिक कर दिया लिख रहे हो वो एक्टिव सेल है या पॉइंट क्रॉस सेल होती है आपकी उस टाइम के लिए, तो ठीक है। चलिए सर, ये भी पॉइंट आपका यहाँ पे समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। चलिए थोड़ा और आगे जाते हैं। आपका MS Excel के अंदर जो है ना बहुत सारी और छोटी छोटी चीज़ें हैं आपकी, ठीक है, कि रो कॉलम के लिए कोई शॉर्टकट की होता है, जैसे पूरी कॉलम को सिलेक्ट करना हो, पूरी शीट को सिलेक्ट करना हो आपका, उनके लिए कुछ शॉर्टकट की आपको शेयर कर देता हूँ, फिर कुछ इसके फंक्शन फॉर्मूले आपको बताऊंगा यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> हाँ जी, पॉइंट क्रॉस सेल वगैरह वगैरह नाम हो गया। कहाँ गया भैया ये आगे होने वाला पेज, ठीक है, ये रहा, ठीक है। MS Excel, in MS Excel, Excel के अंदर आपको अगर रिबन को हाइड करना हो, ठीक है ना, रिबन बार हाइड अगर करनी हो किसी को, ठीक है ना, कोई रिबन बार है उसको हाइड करना हो या उसको शो भी करना हो, मतलब अगर हाइड करोगे तो दोबारा आप वापस निकाल भी सकते हो, ठीक है, उसी एक ही शॉर्टकट से। तो उसके लिए क्या शॉर्टकट की होगा, तो उसके लिए शॉर्टकट की लिख रहा हूं यहाँ पे आपका, वो क्या होगा, कंट्रोल प्लस में F1 होता है, ठीक है ना, कंट्रोल प्लस में F1, कंट्रोल प्लस में F1, ठीक है ना, इसका शॉर्टकट की होता है ये वाला। अब ये रिबन बार क्या होती है, ऊपर वाली जो पट्टी होती है जिसके अंदर ऑप्शंस होते हैं, मेन्यू होते हैं, ठीक है ना, जो मैंने वर्ड में समझा दिया वही सेम आपका है ये यहाँ पे, ठीक है ना, ठीक है ना, ठीक है। तो सेल वो तो दिखाई नहीं देता ना, आगे चला जाता है आपका बार आगे चला जाएगा, कर्सर आगे हो जाएगा, ऐसा इसलिए ही होता है कि सेल का जो आपका डेटा है वो आधे इंच का रहता है, उससे अगर आप एक्सीड करोगे तो आगे जाएगा ही जाएगा वो तो। खैर, एक्सेल का रिबन बार है वो हाइड करने के लिए, शो करने के लिए आपको F1 की जो है ना उसका यूज करते हैं हम लोग। पूरी रो को सिलेक्ट करने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है आपकी, ठीक है ना, एक्सेल के अंदर इन MS Excel.
सिलेक्ट रो, ठीक है ना, कंप्लीट रो की बात कर रहा हूं मैं। कंप्लीट रो को अगर आप सिलेक्ट करना चाहते हो तो इसके लिए शॉर्टकट की क्या होती है, तो इसके लिए शॉर्टकट की होती है डियर आपकी शिफ्ट प्लस में स्पेस बार, शिफ्ट प्लस में स्पेस बार, ठीक है ना। ये चीज़ें याद करना है, बहुत ही बारीकी से कॉपी पे लिख लेना, काम की बहुत बातें बता रहा हूँ मैं, ठीक है ना। अच्छा, अगर आप ऐसे पूरी रो सिलेक्ट की है तो ऐसे ऐसे पूरा कॉलम भी सिलेक्ट करना चाहते हो आप लोग, ठीक है ना, तो in MS Excel, Microsoft Excel select column, column को सिलेक्ट करना चाहते हो तो इसमें शिफ्ट प्लस स्पेस बार है। अब आ जाएगा आपका क्या, अब आ जाएगा कंट्रोल प्लस में स्पेस बार, ठीक है ना, कंट्रोल प्लस में स्पेस बार जो है ना, अब शॉर्टकट की ये आ जाएगा। तो एक्सेल के अंदर रिबन बार शो या हाइड करनी हो तो, तो कंट्रोल प्लस में F1 है। एक्सेल के अंदर कोई रो, पूरी रो सिलेक्ट करनी हो तो शिफ्ट प्लस में स्पेस बार है। अगर आपको कॉलम सिलेक्ट करना हो तो आप लोगों को क्या यूज करना पड़ेगा, फिर आपको कंट्रोल प्लस में स्पेस बार जो है ना वो यूज करना पड़ेगा, ये याद कर लेना आप लोग, ठीक है। पूरी सीटी सिलेक्ट करनी हो तो, तो कंट्रोल ए होता ही है, उसमें तो वो कोई बड़ी बात है ही नहीं, ठीक है ना। कंप्लीट की टर्म कंप्लीट अगर सिलेक्ट करनी हो आपको, ठीक है। अच्छा, एक्सेल के अंदर सेल में डेटा एंटर किया गया है, उतनी ही सेल को अगर सिलेक्ट करना हो अगर, ठीक है, अगर मैं दो चीजें और लिखता हूं आपको यहाँ पे, अगर कंप्लीट सिलेक्ट करनी हो, पूरी शीट सिलेक्ट करनी हो अगर, ठीक है ना, पूरी, भाई कहाँ गया, अब उधर ट्रांसफर हो गया, सब मजाक करते हो क्या, पूरी शीट सिलेक्ट करनी हो तो शॉर्टकट की क्या होगा, तो होगा C T R L plus में ए होगा। इसका तो कोई पता ही होगा, कोई बड़ी बात ही नहीं है, हॉल पूरा कंप्लीट सिलेक्ट होगा ना, कंट्रोल ए हो गया। लेकिन अगर पूछे कि एक्सेल में जितनी सेल में डेटा एंटर किया गया है उतनी ही सेल आ, को सिलेक्ट करना हो तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या, एक्सेल में जितनी सेल में डेटा एंटर किया है उतनी ही सेल को सिलेक्ट करना हो तो आप लोग कौन सा शॉर्टकट यूज करोगे, ठीक है ना। तो आप लोग यूज करोगे इसके अंदर control plus shift plus space bar. बहुत ज़्यादा important, very very important, exam perspective बहुत से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। एग्जाम के अंदर बहुत बहुत बार पूछा गया है, अच्छे से याद कर लेना है डियर आप लोगों को, ठीक है ना। कई बार एग्जाम में सवाल आया है इसका भी, तो इसको अच्छे से याद करना कि एक्सेल के अंदर जितनी सेल के अंदर डेटा एंटर किया गया है उतनी ही सेल को ही अगर आप लोगों को सिलेक्ट करना हो तो आप लोगों को क्या यूज़ करना होगा, कंट्रोल शिफ्ट प्लस में स्पेस बार जो है ना इसका यूज़ किया करते हो आप लोग, ठीक है। चलिए सर और आगे चलते हैं हम लोग और आगे की बात करते हैं। तो हमारे पास में कुछ फंक्शन होते हैं यहाँ पे MS Excel के, उन फंक्शन के बारे में बात बताता हूँ आपको मैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फंक्शन सारे के सारे, ठीक है ना। सेल का कोई एड्रेस होता है ना वो कहाँ दिखाई देता है, क्वेश्चन ये भी एग्जाम में आया था, कोई बता सकता है MS Excel का सेल का एड्रेस जो है ना वो कहाँ दिखाई देता है, है ना। MS Excel में सेल एड्रेस, सेल एड्रेस जो है ना कहाँ दिखाई देता है, सेल का एड्रेस जो होता है ना वो दिखाई कहाँ देता है, बहुत इजी सवाल है ये। फॉर्मूला बार, नेम बॉक्स, ठीक है, यही आंसर है, ठीक है ना। इसको आप लोग नेम बॉक्स कह सकते हो, ठीक है ना, या तो वो नेम बॉक्स के अंदर एड्रेस पड़ा रहता है आपका, ठीक है ना, या एड्रेस बार लिख सकते हो इसको आप लोग, एड्रेस बार यहाँ पे जो है ना इसका नाम शो करता है, ये याद रखिएगा आप लोग। फॉर्मूला बार, एड्रेस बार या नेम बॉक्स यहाँ पे डिस्प्ले किया करता है आपका। सेल का कंटेंट जो होता है ना वो एक्चुअली होता है आपका फॉर्मूला बार में। सेल का एड्रेस तो होता है नेम बॉक्स में और एड्रेस बार के अंदर, ठीक है। लेकिन अगर पूछा जाए सेल का कंटेंट, तो ये बात लिख देता हूं, थोड़ा कंफ्यूज ना हो पाओ आप लोग। MS Excel में सेल कंटेंट ये रहता है आपका किसके अंदर, फॉर्मूला बार के अंदर, ठीक है। ऐसे चीज़ों को थोड़ा सा ना फर्क डाल के ही समझोगे तो ही मज़ा आएगा कि हाँ कुछ ऐसा फ़र्क भी होता है। हाँ यही फ़र्क होता है जो आपके आगे रखकर बैठा हूँ कि MS Excel के अंदर सेल का कंटेंट होता है वो फार्मूला बार के अंदर रहता है आपका, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं थोड़ा सा और थोड़े फंक्शंस के बारे में जिक्र करते हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है ना। वीडियो को लाइक कर देना दबा के जितनी कर सको।
हाँ जी, तो आगे आप क्या पढ़ रहे थे, यहाँ पे फंक्शंस की बात करते हैं, ठीक है ना। Function in MS Excel, MS Excel के कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शन पढ़ाने हैं आपको, ठीक है। कौन कौन से फंक्शन होते हैं इनके बारे में बात करते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो सबसे पहला फंक्शन आपको बताते हैं कौन सा, टेक्स्ट नाम का फंक्शन एक बताता हूं आपको यहाँ पे, ठीक है ना। फर्स्ट फंक्शन बताता हूं यहाँ पे आपको, टेक्स्ट फंक्शन। टेक्स्ट फंक्शन बहुत ज़रूरी है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है और बहुत ही ज़्यादा सिंपल है आपका टेक्स्ट फंक्शन, ठीक है। टेक्स्ट फंक्शन के अंदर एक्चुअली तीन चीज़ आएगी आपकी, इंग्लिश वर्ड पर काम करने के लिए होता है टेक्स्ट फंक्शन। एक तो लाइन आप लिख भी सकते हो, ठीक है ना, इंग्लिश वर्ड पर काम करता है, ठीक है ना, ये इंग्लिश वर्ड के ऊपर काम करता है। इसके अंदर एक तो आता है आपका टेक्स्ट फंक्शन के अंदर पहला, जिसका नाम है एल ई एन फंक्शन, ठीक है ना। L E N function basically क्या है, ये एक प्रकार का लेंथ टाइप का फंक्शन है, समझ लो कि टोटल स्ट्रिंग का पता लगाने के लिए इसका यूज करेंगे हम लोग, ठीक है ना। टोटल स्ट्रिंग का पता लगाने के लिए इसका यूज करते हैं, टोटल स्ट्रिंग का पता लगाने के लिए, टोटल स्ट्रिंग का पता लगाने के लिए, ठीक है ना, हम लोग किसका यूज करते हैं, एल ई एन फंक्शन का यूज करते हैं। जस्ट सर कैसे, पहले तो ये बताइएगा कि स्ट्रिंग होती ही क्या है, उसको भी समझ लीजिएगा आप लोग। स्ट्रिंग क्या होती है। स्ट्रिंग एक तो पहली बात आपकी है ऐसे इन्वर्टेड, ये डबल कॉमा होते हैं ना, डबल इन्वर्टेड कॉमा होते हैं, इनके बीच में लिखा गया वर्ड है वो स्ट्रिंग है आपका। यूं कह सकते हो एक टाइप से आप लोग कि ग्रुप ऑफ वर्ड ही स्ट्रिंग होती है, ठीक है ना। स्ट्रिंग जो होती है आपकी, स्ट्रिंग का डेफिनेशन होता है क्या आपका, ग्रुप ऑफ वर्ड्स, ठीक है ना। वर्ड्स का एक ग्रुप बना दोगे उसको स्ट्रिंग कहोगे, डिनोट किया जाता है उसको ऐसे डबल इन्वर्टेड कॉमा में। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक नाम लिख दिया होता यहाँ पे, टेस्ट बुक नाम लिख दिया होता, ठीक है ना, टेस्ट बुक, और टेस्ट बुक ऐसे इन्वर्टेड कॉमा में डाल दिया, ये एक स्ट्रिंग बन गया आपका फिलहाल के लिए, ठीक है। और अब मैं आपको लेंथ फंक्शन का जो होता है, लेंथ फंक्शन होता है, इसका किस तरीके का क्वेश्चन आता है वो भी शेयर करता हूँ, उसका आंसर क्या होगा आपको ऐसे दिया जाएगा, ये एल ई एन लेन, ठीक है ना, और ऐसे इन्वर्टेड कॉमा लगा दिया और यहाँ पे मान लीजिए लिख दिया राम, ठीक है ना, ये एक क्वेश्चन है इसका।
तो इसका सही आंसर क्या होगा भाई बताना, बहुत ही सिंपल सी बात है, इसको आसानी से आप लोग आंसर कर सकते हो कि क्या इसका आंसर हो सकता है। भी लेंथ फंक्शन है या इक्वल टू रहता है हमेशा इसमें, तो इसमें आपको लेंथ बतानी है स्ट्रिंग की कितनी लेंथ है। स्ट्रिंग की लेंथ है एक दो तीन, ठीक है ना। तो इस वाले पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया आपका बताओ, तीन हो गया, बस बात ही खत्म। हाँ, अगर मैं ऐसा कुछ कहता आप लोगों को कि ऐसा कह देता एल ई एन, ठीक है ना, और यहाँ पे लिख देता S U N I L Sunil B, ठीक है ना, इसका क्या आंसर होगा बताना। बहुत सिंपल है, कुछ मुश्किल ही नहीं है। हम्म? पाँच क्यों है, छः होगा भाई, ठीक है ना। ये मेरा कूपन कोड है, <laughs> अगर कोई भी बच्चा टेस्ट बुक के सुपर कोचिंग का कोई बैच लेना चाहता है तो मेरा कूपन कोड जरूर यूज़ कीजिएगा, और वही क्या है आपका S U N I L B, क्योंकि मेरा नाम है सुनील बिश्नोई। आपको कल शाम को भी चार बजे मेरी क्लास ज़रूर दिखेगी यहाँ पे ही, आप लोग कल कल भी क्लास लगाना, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे कल की क्लास में हम। खैर ये हो गया तो समझ गए ना आप लोग, एक दो तीन चार पाँच छः हो गया ना, तो लो हो गया छः, बात ही खत्म, ठीक है। तो चलो ये तो एक लेंथ फंक्शन है, बहुत ही इजी सा था, आप समझ गए हैं। दूसरा इस टेक्स्ट फंक्शन के अंदर दूसरा कौन सा आता है, दूसरा आता है U double P E R upper आता है, ठीक है ना। और अगर मैं आप लोगों को इसका क्वेश्चन दूं इस तरीके से, क्या U double P E R upper, और यहाँ पे मैंने लिख दिया आर ए एम, ठीक है ना। तो इस वाले पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, जो छोटा लिखा हुआ उसको कैपिटल लेटर में कर दोगे, बस बात ही खत्म। इसका आंसर क्या हो गया आपका, आर ए एम हो गया, बात ही खत्म, है ना। और अगर ऐसा ही एक फंक्शन और आता है जिसका नाम आपका क्या होता है, लोअर फंक्शन होता है, और इसका मतलब एक क्वेश्चन अगर मैं देने की कोशिश करूं आप लोगों को तो क्या होगा, लोअर, और यहाँ पे मैंने दे दिया होता आप लोगों को कि इन्वर्टेड कोमा के अंदर आ, क्या लिखना है बताइएगा, चलो ये लिख देते हैं S U N I L लिख दिया, ठीक है ना, ये एक स्ट्रिंग लिख दी, तो इसका छोटा हो जाएगा आपका, ठीक है ना, ये क्या हो जाएगा आपका सुनील, ये हो गया, समझ गए। तो आप लोग समझ गए, कैपिटल लोअर का मतलब भी आप समझ गए, अपर का मतलब भी आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। उसके बाद में आपका ये टेक्स्ट फंक्शन कंप्लीट हो गया आपका। एक फंक्शन होता है आपका आर ई पी टी, ठीक है ना, दूसरा फंक्शन होता है आपका आर ई पी टी फंक्शन। ये ऐसे ही लिखा होता है, इतनी ही बात में लिखा होता है सर आप लोग, ठीक है ना, ये याद रख लीजिएगा। सर भैया प्लीज, अच्छा भैया लिखा है, हाँ भैया मेरे क्या है भैया, भैया प्लीज़ एम एस ऑफिस का प्रैक्टिकल क्लास भी करवा दीजिए, मेरे एग्ज़ाम होने वाले हैं।
भैया मेरे प्रैक्टिकल एग्ज़ाम, प्रैक्टिकल क्लास तो पॉसिबल नहीं है, झूठी बातें हाँ भरी नहीं जा सकती कि कह दूं कि हाँ करवा दूंगा। प्रैक्टिकल तो भैया मेरे नहीं हो सकता, थ्योरेटिकल तो करवा रहा हूँ, ठीक है ना। प्रैक्टिकल तो कोई ऐसा है नहीं कि मैं भी मेरे पास बैठ के एक एक चीज़ें समझा पाऊँ या यहाँ पे आपको समझा पाऊँ। प्रैक्टिकल का सेगमेंट है नहीं बच्चा हमारा, या मेरे छोटे भाई, मेरे बड़े भाई या छोटा भाई जो भी है, या मेरे हम उम्र भाई, प्रैक्टिकल का नहीं हो सकता पॉसिबल, झूठ नहीं बोला जाता, ठीक है। तो आर ई पी टी की बात कर रहे हो तो ये क्या फंक्शन होता है सर? ये होता है R E P E A T, ठीक है ना। तो एक्चुअली ये रिपीट करने के लिए होता है, ये रिपीट फंक्शन होता है आपका, रिपीट फंक्शन, ठीक है सर। रिपीट फंक्शन होता है ये तो बात ठीक है, समझ गए सर हम, पर रिपीट का मतलब क्या करेगा ये? रिपीट फंक्शन का मतलब है रिपीट एनी स्ट्रिंग, ये स्ट्रिंग को जो है ना आपका रिपीट करेगा। कौन से स्ट्रिंग को सर रिपीट करेगा और कैसे रिपीट करेगा बताता हूँ आपको। मान लेते हैं इन्होंने लिखा होता ऐसे आर ई पी टी लिख दिया और इसके बाद में इन्होंने लिख दिया इन्वर्टेड कोमा में लिख दिया आर ए एम लिख दिया और यहाँ पे कोमा डाल के लिख दिया चार। ये तो इस वाले पर्टिकुलर क्वेश्चन का क्या आंसर होगा? इस वाले क्वेश्चन का आंसर होगा राम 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 और राम, ठीक है ना। ये हो गया, चार बार रिपीट करना था, कर डाला मैंने, ठीक है ना। कोई भी और ऐसा क्वेश्चन हो सकता था, इन्होंने कह दिया आर ई पी टी और आगे इन्होंने कह दिया कि कौन सा वर्ड लिखना, चलो हिंदी में लिख दिया मैंने एक शब्द राधे, ठीक है ना, और एक और साथ में लिख दिया राधे राधे, ठीक है ना। और ये इन्वर्टेड कॉमा में, वैसे तो इंग्लिश का होता है पर मैं वैसे समझाने के लिए लिख रहा हूँ, ठीक है ना। और यहाँ पे मैंने लिख दिया मान लो दो, तो ये दो बार लिख देना है फिर इन्होंने, ठीक है ना। क्या राधे राधे तो एक बार हो गया और दूसरी बार भी क्या हो गया, राधे राधे हो गया, ठीक है ना, राधे राधे। बचपन में एक बार मैं वृंदावन गया था तो हर कोई मुझे वहाँ पे राधे राधे दिखता मिला, हर कोई भी, मतलब किसी से बोलते हैं तो भी हर कोई ऐसे बोल बातचीत में भी राधे राधे करता है। इतना इम्पैक्ट पड़ा मेरे मन में कि मैं हर किसी से अब मिलता हूँ, बात करता हूँ, तो मुझे भी बड़ा पसंद आ गया ये राधे राधे ही कहता हूँ मैं, ठीक है ना। है कोई यूपी का, बनारस का, तो शायद उसको तो बहुत ही अच्छी सी बात है कि राधे राधे। साइंस से भी मैंने इसका रीज़न जानने की कोशिश की कि क्या होता है। जैसे ओम बोलते हैं तो पूरा ब्रेन वाइब्रेट करता है और राधे राधे बोलने से सारी बैरम जो है ना उसमें वाइब्रेशन आता है। तो खैर मतलब मैं स्पिरिचुअलिटी वाइज ऐसा नहीं कह रहा कुछ, लेकिन साइंटिफिक भी रीज़न है इस वर्ड का कहीं ना कहीं। जैसे संस्कृत उच्चारण करने से लोग तुतलाते हैं वो भी ठीक हो जाते हैं, ऐसा कहा जाता है, ठीक है ना। Sir will you cover DBMS? Of course, क्यों नहीं करूँगा, करूँगा। डेटाबेस मैनेजमेंट भी कवर करूँगा डियर, ठीक है ना। ये टॉपिक पूरे होंगे उनके बाद में ले आऊँगा, डीबीएमएस भी ले आऊँगा, ठीक है ना। चलिए तो एक सेकंड रुकना यार, खाली पेज कहाँ से आ गए।
अच्छा स्लाइड ये लास्ट थी, कोई बात, एक मिनट रुकना, स्लाइड और लेता हूँ मैं, डुप्लीकेट स्लाइड। अच्छा ये मिटाई भी नहीं जा सकेगी। <laughs> हो गया। हम्म, चलो ब्लैंक स्लाइड ही लेनी पड़ेगी और तो इलाज भी तो कुछ नहीं। ठीक, यूपी से राम राम। सर कंप्यूटर पीडीजीसीए की बुक में कंप्यूटर सीजीएल डिपेंड करता है डियर उसमें लिखा कंटेंट क्या है। अब ये तो मैं कह नहीं सकता कवर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, हो ही जाना चाहिए, आप एक बार देख लेना उसका कंटेंट क्या है, ठीक है ना। चलो रिपो रिपीट फंक्शन जो है ना आप लोगों का हो गया है, ठीक है। उसके बाद में आपका और कोई फंक्शन लेके आते हैं, ठीक है ना, हम लोग एक पावर फंक्शन लेके आते हैं आपको बताने के लिए, ठीक है। पावर फंक्शन, पावर फंक्शन, ठीक है ना। ये पावर फंक्शन आपका जो पावर लगाते हैं ना वही वाला फंक्शन है आपका, पावर फंक्शन है, ठीक है। तो इस पावर फंक्शन की अगर मैं बात करता हूं तो इसके अंदर आप लोगों को क्वेश्चन कैसे दिया जाएगा ये देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन ऐसे दिया जाएगा, मान लेते हैं ऐसा लिखा होगा पावर फाइव कॉमा थ्री। इसका आंसर बता सकता है कोई बच्चा? कंट्रोल प्लस एम दबाने से भी नई स्लाइड आती है, बिल्कुल ठीक बात है माय डियर, लेकिन कीबोर्ड दूर पड़ा था, डिजिटल बोर्ड है, कंप्यूटर में ये चीज़ें फटाफट हो जाता है, इसमें कीबोर्ड खोलूँ इससे ऊपर ऑप्शन दिख ही रहा ना, पूरा टच स्क्रीन है तो मैं इसका फ़ायदा उठा रहा हूँ।
बताओ इस सवाल का क्या आंसर दे सकते हो आप लोग? पावर फंक्शन है तो पावर फंक्शन में क्या यूज करेंगे बताना, आंसर क्या होगा इसका ये बताओ दीपक जी, इस पार्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? राइट, सं, संगीता है, संगीता ही ना, दिख नहीं रहा, कमेंट सेक्शन थोड़े दूर है, पर हाँ 125 जिसने लिखा है उसका आंसर सही है, ठीक है ना। पाँच का पावर तीन जो है ना वो क्या होता है आपका 125 है, ये याद रखिएगा आप लोग। मतलब तुम ये समझने की कोशिश कर रहे होंगे कि ये है क्या लिखा हुआ, बस यही समझाना चाहता था। पावर फंक्शन बस ऐसा ही रहता है और कोई इसमें बड़ी वाली बात है भी नहीं है आपकी, ठीक है। तो चलो जी ये बात हो गया। उसके बाद में पावर फंक्शन इतना सही है आपका। एक होता है लॉजिकल फंक्शन होता है आपका, ठीक है ना। एक फंक्शन होता है जिसको कहा करते हो आप लोग logical function, logical function, logical function की अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है ना, तो कौन सा होगा आपका लॉजिकल फंक्शन? लॉजिकल फंक्शन वो होगा जिसके अंदर कंडीशनल पार्ट आएगा आपका, ठीक है ना। कोई भी आपकी जो है ना वो कंडीशन सेट की जाएगी, कंडीशनल पार्ट होगा इसके अंदर या कंडीशनल फंक्शन होगा, ये भी याद कर लेना आप लोग, ठीक है ना। चलो इसके अंदर कंडीशन की जब भी बात करते हो तो दो टाइप की कंडीशन होती है, नो डाउट आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है। एक तो पार्ट इसके अंदर होगा तो वो कौन सा होगा आपका, ट्रू पार्ट होगा भाई, कंडीशन अगर सही है तो, और एक दूसरा पार्ट अगर होगा इसके अंदर तो कौन सा होगा आपका, दूसरा होगा फॉल्स पार्ट होगा। तो लॉजिकल फंक्शन जो होता है ना, एक बात हमेशा याद रखिएगा, वो यूजर ओरिएंटेड या यूजर फ्रेंडली नहीं होता। बस एक्सेल के अंदर एक खास और इंपॉर्टेंट बात इतनी सी है जो एग्जाम में बहुत पूछी जाती है, ऐसा कौन सा फंक्शन है जो यूजर फ्रेंडली नहीं होता। बाकी सारे फंक्शन यूजर फ्रेंडली है भाई, पावर का नाम है तो पावर से आ गया, टेक्स्ट है तो लेंथ है तो लेंथ हो गया, अपर है तो अपर, लोअर है तो लोअर, रिपीट है तो रिपीट, ऐसे और बहुत आगे आएंगे अगली क्लासेस में बता दूंगा, पर सारे यूजर फ्रेंडली है। ये एक ही मात्र ऐसा फंक्शन है जो यूजर फ्रेंडली नहीं होता। तो एक तो बात यही लिखनी है इसके अंदर, लॉजिकल फंक्शन यूजर फ्रेंडली नहीं होता है, ठीक है ना। इसका मतलब क्या बताता हूँ, यूजर फ्रेंडली नहीं होता है, ये यूजर फ्रेंडली नहीं होता है, ठीक है ना, यूजर फ्रेंडली नहीं होता है ये। अच्छा, यूजर फ्रेंडली नहीं होता इस बात का मतलब, इस बात का मतलब ये है कि बाकी फंक्शन जैसे पावर फंक्शन को पावर से लिख दिया, इसको लॉजिकल फंक्शन को लॉजिकल से नहीं लिखते, इसमें लिखा करते हैं, याद रखिएगा आप लोग, इफ या एल्स स्टेटमेंट जो है ना ये डाली जाती है इसके अंदर। तो लॉजिकल के अंदर अगर कंडीशन इफ एल्स वाले ही पार्ट रहता है, इफ पार्ट ज्यादा रहता है इसका, याद रखिएगा इफ स्टेटमेंट डाली जाती है। ये जनरली इफ स्टेटमेंट से स्टार्ट होता है, ठीक है ना। इफ एल्स आप लोग जानते हो ना, अगर ये है तो ठीक है, अगर ये ठीक ना हो तो दूसरा काम कर जाए उसके लिए, ठीक है। तो जनरली आपका यूं लिखा जाता है, ये इफ स्टेटमेंट उसके अंदर लिख दी है, अगर ये स्टेटमेंट ट्रू है तो पार्ट ए एग्जीक्यूट हो जाए, एल्स दूसरा एग्जीक्यूट हो जाए आपका। तो इफ एल्स वाले पार्ट से ही ये काम करता है आपका, ये भी बात याद कर लेना है डियर आपका, ठीक है।
पच्चीस कैसे आया सर, एक सौ पच्चीस कैसे आया सर? अच्छा भाई साहब बहुत बढ़िया दिमाग लगाया तुमने। पाँच का क्यूब किया है मैंने, ठीक है ना, पंजे पंजे पच्चीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, ऐसे आया। अगर मेरा मैथ गलत है तो बता देना, बाकी यार पता नहीं, मेरा मैथ ऐसा ही है, मैं कंप्यूटर का मास्टर हूँ, गड़बड़ हो सकता है। सही आया गलत आया बता देना भाई साहब।